बिहार मद्य निषेध उत्पाद अधिनियम दो हज़ार सोलह की धारा पैंतालीस के अंतर्गत नौगछिया थाना कांड संख्या तीन सौ अड़तीस बटे बाईस के उत्पाद संबंधी एक मामले में मंगलवार को विशेष न्यायाधीश उत्पाद टू की कोर्ट ने दोषी को एक लाख रुपये जुर्माना और आठ साल कारावास की सजा सुनाई। वहीं इसको लेकर विशेष लोक अभियोजक भोला कुमार मंडल ने बताया कि बीते तीस मार्च को विशेष न्यायाधीश उत्पाद टू ने मुकदमे की सुनवाई पूरी करते हुए अभियुक्त पवन यादव एवं राणा यादव को दोषी करार दिया था, जिसको लेकर मंगलवार दो अप्रैल को सजा के बिंदु पर हुई सुनवाई के बाद दोनों अभियुक्तों को कोर्ट द्वारा आठ साल की कारावास और एक लाख रुपये जुर्माना की सजा सुनाई गई। स्पेशल पी पी भोला कुमार मंडल ने बताया कि मामला चार नवंबर दो हज़ार बाईस का है, जब रंगरा थाना क्षेत्र में पुलिस द्वारा शराब के विरुद्ध छापेमारी के दौरान नौगछिया थानाध्यक्ष द्वारा कई अन्य कांड में वांछित अभियुक्त राणा यादव ने अपने सहयोगियों के साथ स्कॉर्पियो से कटिहार से नौगछिया की तरफ आने की जानकारी मिली थी। वहीं इसके बाद सूचना का सत्यापन कर रंगरा ओ पी के पुलिस अवर निरीक्षक राजेश कुमार रंजन एवं चंदन कुमार समेत सशस्त्र बल के जवानों द्वारा रंगरा चौक के पास गहन चेकिंग अभियान चलाया गया, जिसमें देर रात्रि करीब साढ़े बारह बजे सफ़ेद रंग की स्कॉर्पियो चेक पोस्ट की तरफ आती दिखी और पुलिस ने स्कॉर्पियो चालक को रोकने का इशारा किया। वहीं गाड़ी में बैठे लोगों ने पुलिस ने जब नाम पता पूछने शुरू किया, तभी स्कॉर्पियो में बैठे एक व्यक्ति ने गाड़ी के गेट को धक्का देते हुए गेट लगा दिया और ड्राइवर से गाड़ी को लेकर भागने को कहा, जिसके कारण धक्का लगने से दरोगा राजेश रंजन कुमार एवं चंदन कुमार जख्मी हो गए। वहीं तुरंत पुलिस टीम ने छापेमारी दल के साथ स्कॉर्पियो का पीछा किया एवं नौगछिया थाना को इसकी सूचना दी। इधर नौगछिया थाना की गश्ती टीम ने एन एच इकतीस पर संतोष धर्मकाटा के पास घेराबंदी कर गाड़ी समेत नशे की हालात में दोनों व्यक्ति को पकड़ा और पूछताछ के दौरान उनकी पहचान पवन यादव एवं राणा यादव के रूप में हुई, जिसके बाद पुलिस ने दोनों व्यक्तियों की ब्रेथ एनालाइजर से जांच की और रंगरा ओ पी पुलिस टीम के पहुंचने पर दोनों ने शराब पीने के संदर्भ में पूछताछ की, लेकिन दोनों ने कोई जवाब नहीं दिया। हालांकि पुलिस दोनों व्यक्ति को अपनी निगरानी में रंगरा पी एच सी ले गई, जहां चिकित्सक द्वारा शराब पीने की पुष्टि की गई, जिसके बाद दोनों अभियुक्तों को पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया।
ग्यारह बाईस की घटना है। पुलिस को सूचना मिली थाना अध्यक्ष नवगछिया के द्वारा कि दो व्यक्ति अन्य वाद में वांछित है और वह आ रहा है, उसको गिरफ्तार करनी है। पुलिस ने अवैध छापामारी करते हुए उस, उस आ, कार को वहां पर रोकने का प्रयास किया। ड्राइवर ने फाटक खोला और खोलने के बाद उस पर दो व्यक्ति बैठा हुआ था, एक राणा यादव, दूसरा पवन यादव, दोनों दोनों धोबिनियों का रहने वाला था, जो नवगछिया थाना के अंतर्गत आता है। और उन, उन लोगों को आ, उन लोगों ने उसके साथ अभद्र व्यवहार किया पुलिस के साथ, गाड़ी नहीं रोकी, गाड़ी पुलिस ने उसका पीछा करके आगे में उसको पकड़ा, जिसका आज मान्य श्री राजेश सिंह ए डी जे बारह उत्पाद कोर्ट टू में कंक्लूड हुआ, जिसमें आज सजा सुनी सुनाई गई। आठ बरस की सजा, एक लाख रुपया की जुर्माना, नहीं देने पर तीन महीनों की अतिरिक्त सजा।